हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक यह उलन तोरन में बना रही हूँ आपके लिए सिंपल सी और खुबसूरस सी डिजाइन है यह मैंने छोटा सा दो फीट का बनाया है नॉर्मली जो हमारा दोर होता है वो धाई या तीन फीट का होता है तो आप इसकी लंबाई उसके अकॉडिक ब दागा लिया है यह नॉर्मली थ्रीपले उल है जो हमारा नॉर्मल उल आता है वही है यह आप थ्रीपले या फोर प्ले कोई भी यूज कर सकते हो इसके लिए हुक साइज मैंने 12 या 13 ले सकते हो जो हमने लूप छोड़े थे तोरन बट्टी बनाते समय उसी में आपको इस अट्याच कर देना है सिंगल नॉट के साथ फिर इसके बाद आपको यहां पर दस चैन बनानी है पूरी दस और फिर इसको से उसी लूप में सिंगल कुशा के साथ अट्याच कर देना है इस तरह से तो यह 11 चैन का लूप बन गया फिर हम 11 चैन और बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा और इसको अट्याच करेंगे सिंगल नॉट के साथ यह दिकिस तरह से लूप बनेंगे और हमें टोटल पांच लूप बनाने हैं तो ये तीसरा लूप वैसे ही ग्यारा चैन बनाएंगे और इसको अटाच करेंगे जो हमारा लूप बनाता जब आप तोरन पट्टी बनाते हों तब इस तरह की लूप छोड़े थे हमने तो इसी तरह से आपको टोटल पांच लूप बनाने हैं ये देखिए चार बनके और एक बनाएंगे जारा चैन बनानी है आपर भी और फिर इसको सिंगल नौट के साथ अटाच कर देना है तोटल हमारे यह आपर बारा पांच लूप बन गे ये लाइट थोड़ी जादा रिफ्लेक्ट कर वाइट कलर थोड़ा सा पिंक वाइट अण अट इस रिक जादा प्लेट लिया थी प्टें से लिए पटी ऊप heck step is Map, आसूशा आ कि होाओ हमारे एक और ऊक्ट थोड़ा appl이iest सेंटर तक लाना है इसलिए मैंने जू हमारी चैन थी उस पर Slip knot के साथ इसको आगे ले आई हो फिर आपको यहां पर एक single crochet दो chain बनाएं के उसमें ही double crochet बनाने है यह देखे एक दो double crochet फिर तीन chain फिर same उसी वाले लुप में ही दो double crochet बनाने एक और यह दूसरी यह देखे इस तरह से अब डायरेक हम जो आगे वाला लूप है उसमें डबल कुरुशिया बनाएंगे एक और यह दो डबल कुरुशिया 2 double crochet के बाद आपको 3 chain बनानी है आपे 3 chain और सेम उसी लूप में फिर से 2 double crochet फिर दूसरा double crochet हम आगे वाले लूप में attach करेंगे और फिर 2 double crochet 3 chain और फिर से 2 double crochet 2, 3, 4 होगे अब ये पाचवे नमबर का इसमें भी हम double crochet के साथ attach करेंगे एक और ये दूसरी फिर 3 chain 1, 2, 3 फिर उसी में ही और एक double crochet वीडियो जादा reflect कर रहा है अगर आपको design percent आई तो please comment करके बता दीजेगा मैं same design का किसी और color के ओल के साथ try जरूर करूंगी अगर आपको ये समझ में नहीं आए तो please ठीक है वैसे मैं हर detail में आपको समझाने के कोशिश करूंगी फिर आपको ये एक ये दूसरा और ये तीसरी बारी line में इसको attach कर देना है सिंगल नॉट के साथ ये लेखे इस तरह से बनेगा पांच हमारे pattern बन गया है पंखुडियों वाले अब फिर इसको turn करेंगे पलट लेंगे और दूसरी साइड से तो इसको क्या करना है आपको direct double crochet के साथ लूप में attach कर देना है ये दो फिर दीसरा फिर चौता चार्ट डबल क्रूश्या बनाने है फिर इसके बाद तीन चैन बनानी है पर क्या करना है जो पहले वाला pattern है हमारा उसका भी जो लूप है जो हमने इस तरह से जैसे attach किया वैसे इसको भी दोनों को एक दूसरी के साथ attach करेंगे तो attach करने के लिए बस आप तीन चैन बनाके single knot के साथ धागे को उसमें attach कर दीजेगा ये इस तरह से और फिर इनको जैसे हम लोग एक पंखुडी के उपर बनाते हैं फिर देने के लिए तो वै जाने हैं फिर उसी लूप में ये दूसरा और फिर तीसरा तीसरा double crochet और फिर ये चौथा तो 4 double crochet एक pattern फिर 4 double crochet अब इस चार double crochet को direct attach करेंगे हम आगे वाले लूप में double crochet के साथ फिर से आपको 4 double crochet बनानी है यह आपे भी दूसरी फिर तीसरी फिर चौथी तो 4 double crochet इसमें होगी फिर तीन चैन बनानी एक दो तीन फिर पहली वाली चैन में से ही कि दागे को स्लिप नॉट की सब निकालना है और फिर से आपको चार डबल कुर्शय बनानी है आपे सेम उसी वाले लूप में मैंने जैसे आपको पहले बोला कि बहुत सिंपल सी डिजाइन है इसमें कुछ भी हाड नहीं है सिर्फ दो पैटन्स है और दिखने में बड़ी सकती है आप जरूर ट्राइ कर सकते हैं और जहां पर नहीं समझ भाए कमेंट करके पूस्त लीजे नहीं तो मैं सोच रही हूं कि अलग उल्ट के साथ इसको फिर से बनाने का ट्राइब करूं कि यह वीडियो इतना अच्छे से शूट नहीं हो पाया फिर भी ट्राइब कीज इस तरह से हमारे दो टीन बन गए ऐसी तरह से आपको आगे वाले दो भी बनाने हैं एक दो टीन चार और यह पांच अब इसको टैच करेंगे हम एक दो तीसरे में सिंगल नॉट के साथ अटैच करेंगे फिर एक चैन और यह जो दागा है इसको यही पर ही कट कर देंगे पैटन आपको समझ में आगया होगा छोटा सा है सिंपल सा है और बहुत कम समय में बनने वाला पैटन ही यह इसी तरह से आपको आगे वाले भी बन अगर आप इसकी लेंथ और बढ़ाना चाहते हूं आप दाही से ती फीट के बीच में बना सकते हूं तो आप सेवन पैटन बनाई है मैंने पांच बनाए है तो दो आप एक्स्राइड कर सकते हूं तो आपके डोर के लिए नॉर्मली आ जाएगा अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कर दीजेगा कुछ डाउट हो नहीं समझ में आए तो कमेंट करके पूच दीजेगा और थैंक यू फो